आप सभी लोगों का हमारी Shama's gardening में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बहुत ही खूबसूरत flowering plant लेके आई हूँ और बहुत सा फ्रेंड का कहना था कि मुझे अभी इस प्लांट के बारे में care नहीं बताई आपने, और मैंने वीडियो डाले भी हैं और कुछ उनकी जो उन्होंने पूछा है तो मैं डिटेल में नहीं बता पा रही थी, तो मैंने सोचा चलिए आपको वीडियो भी अपलोड कर देती हूँ, सभी को न्यू जानकारी भी देने की कोशिश करूँगी जिससे हम प्रॉब्लम से उभर पाएँ। तो देखिए Renunculus नाम है इस फूल का और बहुत ही अच्छा flowering plant है और डिफरेंट कलर इसके आते हैं। <coughs> और इस प्लांट को मैंने विंटर से स्टार्टिंग में नहीं लगाया था, मैंने बहुत से कोशिश की थी मैं नहीं मिल पाया। जब मुझे बहुत सारी रिक्वायरी आने लगी तो मैंने सोचा चलिए इस बार लगा लेती हूँ। और वैसे लगाने का ये सही टाइम तो नहीं है कि जहाँ ज़्यादा सर्दी पड़ती है तो वहाँ ये चल जाते हैं, जैसे जैसे नॉर्मल मौसम रहता है वहाँ ये प्लांट अच्छे से चल जाते हैं। और जहाँ तेज़ धूप होती है, बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है, जैसे कि हमारे यूपी में कानपुर में बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है और इस गर्मी में इन प्लांटों को सर्वाइव करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। अगर आपका मौसम, आपके यहाँ की ह्यूमिडिटी नॉर्मल रहती है तो ये पूरे पूरे साल फ्लावरिंग करता रहता है और अच्छे से ग्रोथ करता रहता है, आपके गार्डन में रहेगा। तो अगर बहुत तेज़ गर्मी है, मैंने हमेशा आपको बताया है कि ज़्यादा गर्मी पड़ती है तब ये दिक्कत में आता है कि ओपन हम सन में रख रहे हैं तो दिक्कत में रहेगा, ज़्यादा तेज़ धूप हो रही है जिससे पत्तियाँ ये मुरझा जाती हैं। और देखिए इसमें कलियाँ भी खूब अच्छी आ रही हैं। क्या क्या हम इसकी रिक्वायरमेंट की कोशिश करेंगे आपको पूरी बताने की, जिससे आप इस प्लांट को अगर आपके मौसम अच्छा है तो अभी भी ला सकते हैं। तेज़ गर्मी अगर आप क्या पड़ रही हैं तो इस इसको विंटर में ही लगाइए। लगाने का सही टाइम मैं आपको बता देती हूँ। देखिए ग्रोथ पूरी अच्छे से करेगा, देखिए पूरी तरह फैला हुआ है, अच्छे से सर्वाइव कर रहा है। अगर हम लिक्विड फर्टिलाइज़र है और उसकी मिट्टी जो अच्छी बनाते हैं तो ये बुशी होता है, फैलता है। आपको फैला हुआ गमला रिक्वायरमेंट होती है इस प्लांट को, इसलिए कि कई ब्रांचेस निकलती हैं और उसमें ही ये कलियाँ तैयार होती हैं। तो इस तरह से प्लांट की ग्रोथ होती है। और जो कुछ मैंने ऐसे प्लांट लिए थे जिससे हमारे प्लांट को कुछ ग्रोथ नहीं कर पाते हैं, तो किस दिक्कत। अब इस प्लांट को देख रहे हैं कि इसमें फूल बहुत जल्दी आ गया, उसमें ग्रोथ फिर नहीं उतनी बड़ी। तो ये जब फूल आपको दिख रहा है ये ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद मैं कलियाँ निकाल दिया करूँगी, जिससे हमारे प्लांट को पहले फैलने की मौका मिले, अच्छे से ग्रोथ हो जाए उसकी, अच्छे से ग्रोथ होगी। देखिए इसमें इधर भी कली है तो एनर्जी ये सिर्फ कलियों बनाने में लगा दी है, फिर न्यू ब्रांचेस बनाने में इसने एनर्जी नहीं लगाई। तो हम जो लिक्विड फर्टिलाइज़र देते हैं वो उसके बारे में आपको बताएंगे। और भी प्लांट हैं, जैसे कुछ मैं प्लांट में चार प्लांट लगाती हूँ तो एक प्लांट को थोड़ा सा मैं ट्राई करती हूँ, उसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र और उसका रूटीन अलग रखती हूँ, जिससे हमें पता रहता है कि हम जो कर रहे हैं वो हमारा प्लांट उसमें सर्वाइव अच्छे से हो रहा है कि नहीं। तो मैंने दो प्लांटों को अच्छे से जो चीज़ मैं देती हूँ वो दिया और एक प्लांट को मैंने अलग रखा। तो देखिए इसकी भी है ग्रोथ है और ज़्यादा दिन इसको मैंने लगाया नहीं हुआ है मैंने गार्डन में, और इसके जो मैंने जो उसका फर्टिलाइज़र दिया है, जो खाद दी, जिससे इसकी ग्रोथ भी अच्छी है, लीव्स भी अच्छी है और ग्रोथ बहुत अच्छे से सर्वाइव भी कर रहा है। तो जो मैंने इसमें ट्राई किया है वो मैं आपको डिटेल में बताऊँगी, पूरी कोशिश करूँगी बताने की, जिससे आप इससे फ़ायदा उठा सकें। तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ, इसकी मिट्टी के बारे में भी हम बात कर लेते हैं, जिससे मिट्टी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है हमारे प्लांट के लिए, अच्छी ग्रोथ के लिए। तो जो मैंने मिट्टी इसमें थर्टी परसेंट हमने अपने गार्डन की मिट्टी ऐड कर दी, तो ट्वेंटी परसेंट मैंने अक्सर आपको बताती हूँ, जो गार्डन की बची हुई लीव्स हैं उनको मैं फेंकती नहीं हूँ, वो ऐड करती हूँ सुखा के। और थर्टी परसेंट का डंक हो गया, तो थर्टी थर्टी एंड ट्वेंटी ये आपको मिलाना है। और उसके बाद टेन परसेंट नीम खली और राख, इसको दोनों को समान मात्रा में मिला के प्लांट, आप कोई भी प्लांट लगा रहे हैं, जैसे कि अच्छी फ्लावरिंग वाला प्लांट है तो उसको अच्छी खाद चाहिए, अच्छी मिट्टी चाहिए। तो आप मिट्टी का कलर देख के बता सकते हैं कि कितनी रिच मैंने सॉइल बनाई थी। और जो ऊपर आपको ब्लैक ब्लैक दिख रहा है, जो मैं नीम खली और मस्टर्ड खली के जो टी बनाती हूँ वो अपने मैं प्लांटों को देती हूँ, जिससे हमारे प्लांटों की ग्रोथ बहुत अच्छी होती है और फ्लावरिंग बहुत अच्छे से हमको देते हैं। तो ये मैं वीकली देती हूँ, हर संडे संडे नीम खली मस्टर्ड खली की जो टी। आप इसके बारे में, फर्टिलाइज़र के बारे में जानना चाहते हैं तो मेरे वीडियो पे जाके आप चेक कर सकते हैं, आपको पूरी डिटेल उसमें मिलेगी कैसे बनाना है, कैसे क्या करना है। तो आप इस तरह से लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाइए जो बहुत अच्छा होता है। इसको नीम खली मस्टर्ड खली का फर्टिलाइज़र बहुत अच्छा लगता है। देख रहे हैं ना, थोड़े से प्लांट है और ज़्यादा दिन मैंने इनको ला के नहीं लगाया है। और उसके बाद जो कुछ प्लांटों को ग्रोथ बहुत अच्छी हो रही है, कुछ की मैंने स्लो की। अब मैं बराबर मात्रा में दूंगी जो अच्छे से लग जाएंगे। देखिए मैं लगाने का टाइमिंग आपको बता देती हूँ क्लियर। देखिए सबसे अच्छा इसका लगाने का टाइमिंग है हमारे यूपी में अक्टूबर से लेके आज दिसंबर जनवरी तक, फरवरी तक भी आप लगा सकते हैं। फिर उसके बाद अगर मौसम आपके यहाँ ठंडा रहता है तो मौसम नॉर्मल रहता है आपके यहाँ, तो ये हमेशा आप लगा सकते हैं। बहुत तेज़ गर्मी में थोड़ा बचाना पड़ता है। तो मैंने लगाने का, और ये सीड के थ्रू लगाया जाता है और इसके रूट्स होते हैं, ये दो तरीके से लगाया जाता है। रूट्स आपको जड़ें हैं फैली छोटी छोटी मिलेंगी, वो आपको इनके समझिए रूट्स को आप ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं और बीज से भी लगा सकते हैं। रूट से जल्दी लग जाते हैं और बीज से थोड़ा सा वक्त लगता है। लगाने का टाइमिंग अक्टूबर के महीने में है। इसको सीड से ग्रो करें चाहे आप बल्ब से ग्रो करें इसके, तो लगाने का टाइम अक्टूबर नवंबर में आप लगा सकते हैं इसको। प्लांट अगर नर्सरी से बाय करने जाते हैं तो फिफ्टी रुपीज़ में, थर्टी रुपीज़ में, कहीं कहीं के अलग अलग रेट होते हैं। हमारे यहाँ फिफ्टी रुपीज़ की रेंज में मिल जाते हैं और ज़्यादा अगर आपको जाएंगे तो आई पर हंड्रेड रुपीज़ की रेंज में मिल जाता है। शुरुआत में हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ में ही हमारे यहाँ मिल जाते हैं। तो अलग अलग रेट, अलग अलग ग्रोथ के हिसाब से प्लांट ही ये मिल जाता है। तो मैंने आपको बताया। अब हम इसके देखिए, इसकी सनलाइट की मैंने आपको और बता दूं कि सनलाइट में इसके सबसे ज़्यादा आपको इसको जब तेज़ धूप होती है, अगर आपके यहाँ तेज़ गर्मी पड़ रही है तो तेज़ धूप से आप इसको बचाइए, नेट के नीचे रखिए या किसी प्लांट के नीचे रखिए जो एकदम डायरेक्ट धूप ना लगे। डायरेक्ट धूप लगेगी तो इससे फ्लावरिंग भी आपकी कमज़ोर होगी और लीव्स ही वर्ण हो जाएंगी, तो फिर आपका प्लांट इतने अच्छे से सर्वाइव नहीं करेगा। तो आप इसको थोड़ा सा डायरेक्ट धूप से बचाइए। तो अगर डायरेक्ट धूप से मैं बचाऊंगी तो ये मेरे यहाँ अप्रैल मई तक ही चलेगा बहुत अच्छे से।
हम जब बहुत तेज़ गर्मी से इसे बचाने की कोशिश करेंगे, प्लांटों के जो काफ़ी घने प्लांट होते हैं उनकी छाँव में रख देंगे, नेट के नीचे रखेंगे तो ये प्लांट अच्छे से सर्वाइव करेंगे, ग्रोथ भी बहुत अच्छी होगी। तो ये मैंने आपको सनलाइट की पानी की हम बात कर लेते हैं। देखिए पानी की बात, इस मिट्टी हल्की सी नमी रहनी चाहिए, हल्की सी नमी रहेगी तो मिट्टी अच्छे से प्लांट सर्वाइव करेगा। कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जो मिट्टी बिल्कुल ड्राई मांगते हैं, कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जो कुछ नमी मांगते हैं। ये प्लांट थोड़ा सा नमी माँगता है इसलिए कि ठंडक इसकी जड़ों में बनी रहेगी तो ये अच्छे से सर्वाइव करेगा, अच्छे से फ्लावरिंग आपको करने वाला है। तो मैंने लिप के फर्टिलाइज़र आपको बता दिया है, इसकी सब कोशिश की है, आपको सारी मैंने इसकी जानकारी बताने की कोशिश की है। तो अब मैं आपको एक चीज़ और बता देती हूँ, जैसे कि बहुत से जिसमें कीड़े लग जाते हैं, कलियों में लग जाते हैं, इस टाइम होता ही है कि ग्रीन ग्रीन छोटे छोटे कीड़े होते हैं वो लग जाते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना है, हर पंद्रह दिन में नीम खली सॉरी नीम ऑयल एंड कोई भी डिटर्जेंट आपके पास हो उसको मिक्स करके बराबर बराबर मात्रा में एक लीटर पानी में आप वो छिड़काव अगर हर हफ्ते में या पंद्रह दिन में करते रहेंगे तो वो कुछ भी आपके प्लांट में नहीं लगने वाला। तो जब भी आप शुरुआत में इसको जब भी लगाएं, इसको बुशी करने के लिए, तो इसकी कलियां आप ना बनने दीजिए। जब ये बुशी हो जाए अच्छे से तब इसके कलियां आप कम अक्टूबर के महीने में या दिसंबर के महीने में बनने दीजिए, तो ये कि अच्छे से मैच्योर हो जाएगा। अच्छे से जब फैल जाएगा तब आपको बहुत सारे एक फूल के बचाने की वजह से, एक फूल आप लेने की वजह से आपको बहुत सारे फूलों का नुकसान करेंगे, तो कलियां इनकी ना बनने दीजिए। जब ये जड़ें पूरे तरह से फैल जाएंगी, चारों तरफ फैलेंगी, तब ये अच्छे सर्वाइव करेगा। हाँ, एक लोगों का कहना था कि हम पॉट का साइज़ इसको क्या दें, तो मैंने हमेशा इसको पाँच इंच के पॉट में रखा है, पाँच या छः इंच के पॉट में, और फैला हुआ पॉट लीजिएगा। जब भी लीजिएगा फैला हुआ पॉट में ये होता है कि रूट्स फैलाता है, तो जिससे ये अच्छे से ब्रांचेस होंगी तो उसकी फैला काफ़ी एरिया कवर कर लेता है। तो कोशिश ये कीजिएगा। और जो पुरानी पत्तियां हैं ये सब हटाइए नहीं है, जो ग्रोथ दिख रहे हैं आपको नीचे से ग्रोथ अच्छी आएगी और कलियाँ फिर आपको बहुत अच्छी मिलेंगी। तो जो मैं इसमें अभी कलियाँ दिख रही हैं वो हटा दूँ, इससे ग्रोथ अच्छी बनेगी। ग्रोथ जब अच्छी बन जाएगी तब फूल अब मुझे लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, फूल अच्छे अच्छे आएंगे, वो बहुत अच्छे। आप अगर चाहते हैं तो उसको हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं। बहुत से लोगों का कहना था कि हैंगिंग बास्केट में हम इस प्लांट को लगा सकते हैं कि नहीं लगा सकते। देखिए हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं, इसलिए कि इसके रूट्स ज़्यादा बड़े नहीं होते, छोटे रूट्स होते हैं, तो पाँच इंच से लेके आठ इंच के गमले में सफिशेंट है इसके लिए, और ज़्यादा मिट्टी नहीं। कोकोपीट अगर यूज करना चाहते हैं, बहुत सा कहना है कि हम सैंड की जगह अगर कोपी कोकोपीट यूज करें या लीव्स की जगह कोकोपीट यूज़ करें, तो आप कोकोपीट यूज़ कर सकते हैं, इसलिए कि वो मिट्टी को नमी देती है और ग्रोथ भी के लिए भी अच्छी होती है कि मिट्टी को सॉफ्ट बना देती है और नमी देती है, तो जिससे हमारा प्लांट अच्छे से सर्वाइव कर जाता है। हाँ, उन प्लांटों में कोकोपीट यूज़ मत कीजिए जिनको नमी पसंद नहीं, जैसे कि हम कैक्टस का प्लांट लगाते हैं और भी कई प्लांट हैं, फ्रुबोलिया का प्लांट है, तो इन प्लांटों को आप अगर नमी ज़्यादा पसंद नहीं है तो इनमें आप कोकोपीट को यूज़ मत कीजिएगा, जिससे वो प्लांट हमारे फंगस लग के ख़राब हो जाएंगे। तो कोशिश ये रहेगी कि आप इन प्लांटों को, Renunculus flowering plant को, सेम टू सेम रोज़ की तरह लगने वाले प्लांटों को ईज़िली लगा सकते हैं, कोई आपको प्रॉब्लम नहीं है। रूटीन से आप इसको चेक कीजिए, थोड़ा सा पानी का ख्याल रखिए तो प्लांट अच्छे से सर्वाइव करेंगे। चलिए इसके अकॉर्डिंग और भी और कोई हमसे आप जानकारी चाहते हैं तो हमारी वीडियो भी कमेंट्स कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबाना ज़रूर याद रखिएगा, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank for watching my video. बहुत बहुत धन्यवाद।